C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 4 की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का पाठ 16 चूँचूं करती आई चिडिया प्रिष्ट 127 प्यारे बच्चों, दोपहर के ठीक तीन बजे हैं, आकाश में एक भी बादल नहीं है, सूरज तेज चमक रहा है, गौरईया, फाक्ता, शकरखोरा, सब अपनी अपनी जोड़ी बनाकर अपना घोसला बनाने की तयारी मिल गे हैं, कुछ पक्षियों ने तो अपना घोसला बना भी लिया है, कुछ घोसलों में अंडों से बच्चे भी निकलाए हैं, इन नन्य बच्चों के माबाप, उन्हें तरह तरह के कीडे और अन्य चीजें खिलाने में व्यस्थ हैं, हमारे आंगन में भी फाक्ता का एक बच्चा हुआ है, उसके घोसले में अभी एक अंडा और पड़ा है, लगता है उसकी माने इसे अभी तक ठीक से सेया नहीं है, प्रिष्ट 128, गोपाल भाई के घर वाली सड़क के किनारे बहुत सारे पत्थर हैं, इन पत्थरों के बीच खाली जगह में कलचिडी यानि इंडिन रॉबिन ने अंडे दिये हैं, बच्चु भाई ने मुझे वह जगह दिखाई थी, मैंने दूरबिन से घोंसले में देखा, घोंसला घास से बना है, उसके उपर पौधों की नाजुक तहनी, जड़े, उन, बाल, रूई सब बिचा है, कलचिडी का घोंसला ऐसा ही होता है, आखिर उसके बच्चों को आरा सामदायक घर और बिस्तर चाहिए ना, कलचिडी कववे जैसी नहीं है, कववे के घोंसले में तो लोहे के तार और लकडी की शाखाई जैसी चीजें भी होती हैं, कलचिडी के घोंसले में मैंने एक बच्चा भी देखा, वह अपनी चोंच फाड़ कर बैठा था, उसकी चो अंदर से लाल थी, कुछ दिर बाद कलचिडी कहीं से उड़ कर आई और बच्चे के मुह में कुछ रखा, शायद कुछ छोटे छोटे कीड़े होंगे, तब तक शाम हो गई, कलचिडी भी अब अपने बच्चों के साथ घोंसले में बैठ गई कोयल, तुम जानते ही हो, कोयल बहुत मीठा गाती है, पर क्या तुम्हें पता है, वह अपना घोंसला नहीं बनाती, वह कववे के घोंसले में अंडे दे देती है, कववा अपने अंडों के साथ कोयल के अंडों को भी सेता है नस्दीक में एक छोटा सा पेड़ है उसकी एक डाल से घोसला लटका हुआ है पक्षियों में भी कितना अंतर है कववा पेड़ की उची डाल पर घोसला बनाता है जबकि फाक्ता केक्टस के कांटों के बीच या मेहंदी की मेर में गोरईया आम तोर पर घर में या आसपास दिखाई देती है वह कहीं भी घोसला बना लेती है अलमारी के उपर, आइने के पीछे, घर की दिवार के आले में कबूतर भी ऐसा ही अपना घोसला बनाता है पुराने मकान या खंडहरों में बसंत गोरी जो गर्मियों में टुक टुक करते रहते हैं पेड के तने में गहरा छेद बनाकर उसमें अंडे देते हैं दरजिन चडिया कातो जैसा नाम वैसा काम वह अपनी नुकीली चोच से पत्तों को सी लेती है और उसके बीच में बनी थैली को अंडे देने के लिए तयार करती है यही है उसका गोंसला शक्कर खोरा किसी छोटे पेड या जाड़ी की डाली पर अपना लटकता गोंसला बनाते हैं उसी शाम हमने एक डाल से टंगा शक्कर खोरा का गोंसला देखा क्या तुम जानते हो कि यह गोंसला किन चीजों से बनता है गोंसले में बाल, बारीक घास, पतली टहनियां, सूखे पत्ते, रूई, पेड की छाल के टुकडे और कपणों के चीथडे होते हैं यहां तक कि मकडी के जाले भी होते हैं मैंने दूरबीन से देखा, उस गोंसले में एक बच्चा भी था गोंसले की एक तरफ चोटा सा छेद था, वहीं बच्चा बैठा था अपनी मा और खाने के इंतिजार में उसको और काम भी क्या होगा? खाना और सोना क्या तुम वीवर पकशी के बारे में यह बात जानते हो? सभी नर वीवर पकशी अपने अपने घोंसले बनाते हैं मादा वीवर उन सभी घोंसलों को देखती है उन में से जो उसे सबसे अच्छा लगता है उसमें ही वे अंडे देती है प्रिश्ट एक सो तीस आजकल सब पक्षी बहुत व्यस्त हैं गोंसले बनाना और अंडे देना यह तो पहला कदम है बड़ी मिहनत से बनाए गए गोंसले में बच्चों को ठीक से पाल कर बढ़ा करना बहुत मुश्किल काम होता है पक्षियों के कई दुश्मन हैं मनुश्य और दूसरे जानवर भी कवे, गिलहरी, बिल्ली और चूहे मौका देखते ही अंडे चुरा लेते हैं कई बार गोंसले को भी तोड़ देते हैं इन सबसे बचकर रहना, खाना खोजना, गोंसला बनाना, अंडे सेना और बच्चों को पाल कर बढ़ा करना, यह हर एक पक्षी की परीक्षा है फिर भी यह खुल कर गाना गाते हैं, और पंक फेला कर उड़ते रहते हैं अच्छा, तो सलाम, तुम्हारे गीजु भाई का आशीर वाद गीजु भाई बधेका ने यह पत्र कितने साल पहले लिखा था? पता करो, तुम्हारे दादा, दादी, नाना और नानी उस समय कितने साल के थे? इस पत्र में जिन पक्षियों के नाम आये हैं, उनमें से कितने पक्षी तुमने देखे हैं तुमने इन पक्षियों के अलावा और कौन-कौन से पक्षियों को देखा है क्या तुमने कभी किसी पक्षी का घोचला देखा है कहाँ प्रिष्ट 131 तुम्हारा मन पसंद पक्षी कौन सा है कक्षा में उसकी तरह उड़कर दिखाओ और आवाज निकालो, बूजो और पहचानो एक पक्षी ऐसा जिसकी दुम पर पैसा सिड से दुम तक दिखे नीला ही नीला इसका हम एक संकेत देते हैं यह हमारा राष्ट्रिय पक्षी है क्या बसंद गौरी की तरह कोई और पक्षी भी पेड की तने में घौसला बनाता है अपने घर में या आसपास किसी पक्षी का घौसला ध्यान से देखो ध्यान रहे घौसले के बहुत पास नहीं जाना और उसे चूना भी नहीं गलती से भी चू लिया तो फिर पक्षी घौसले में दुबारा नहीं आएंगे गोंसला कहां पर बना है? किन-किन चीजों से बना है? क्या गोंसला बन चुका है या पक्षी अभी भी इसे बना रहा है? क्या पक्षी को पहचानते हो? कौन सा पक्षी है? पक्षी गोंसले में क्या-क्या लेकर आते हैं? प्रिष्ट 132 क्या गोंसले में कोई पक्षी बैठा है? तुम्हें क्या लगता है? गोंसले में अंडे हैं? क्या गोंसले में ची-ची-ची जैसी कुछ आवाजें आ रही हैं? अगर घुंसले में बच्चे हैं तो उनकी माबाप खाने के लिए क्या-क्या लाते हैं पक्षी एक घंटे में कितनी बार घुंसले पर आते हैं बच्चे कितने दिन बाद घुंसला छोड़ कर उड़ पाए तुमने जो गोंसला देखा उसका चितर भी कौपी में बनाओ तुमने देखा पक्षी गोंसला बनाने के लिए अलग-अलग चीजें इस्तेमाल करते हैं उन में से कुछ चीजें इस्तेमाल करके तुम एक गोंसला तयार करो इसमें एक छोटा सा कागज का पक्षी भी बिठाओ पक्षी केवल अंडे देने के लिए गुंसला बनाते हैं जब अंडों से बच्चे निकल जाते हैं तो वे गुंसला छोड़ कर उड़ जाते हैं सोचो कैसा होता अगर हमें भी अपना घर छोड़ कर कहीं चले जाना पड़ता जब हम चलने बोलने लगें गुंसला छोड़ कर पक्षी अलग-अलग जगह चले जाते हैं पेडों पर, जमीन पर, पानी में दूसरे जानवर भी अलग-अलग जगहों पर रहते हैं कुछ जमीन पर तो कुछ जमीन के नीचे, कुछ पीड़ों पर तो कुछ पानी में, प्रिष्ट 133 आओ करें कुछ मजेदार कक्षा के बच्चे तीन समुहों में बट जाएं हर एक बच्चा एक जानवर का चित्र बनाए और उसमें रंग भरे चित्र पूरा होने पर उसे अलग काट लें अब पहले समुहों के बच्चे एक बड़े चाट पर भूरा रंग करें और उस पर छोटी-छोटी घास मिट्टी आदी दिखाएं अब उस पर जमीन पर मिलने वाले जानवरों के चित्र चिपकाएं दूसरे समू के बच्चे चाट पर पानी और छोटे छोटे पत्थर दिखाएं पानी में उगने वाले पौधे भी बनाएं अब जो जानवर पानी में रहते हैं उनके चित्र इस चाट पर चिपकाएं तीसरी सम्हू के बच्चे चाट पर पेड बना कर उसमें रंग भरें अब इस पर पेडों पर रहने वाले जानवरों के चित्र चिपकाएं इन तीनों चाटों को अपनी कक्षा में सजाओ उन पर चर्चा करो पक्षियों के पंजे जैसा काम वैसे पंजे यहां कुछ चित्र दिये गए हैं जिनके द्वारा यह समझाया गया है कि अलग-अलग पक्षियों के अलग-अलग काम करने के लिए अलग-अलग तरह के पंजे होते हैं जैसे पानी में तैरने वाले पक्षियों के पंजे कैसे होते हैं टेहनियों को पकड़ने के लिए कैसे होते हैं पंजे और शिकार पकड़ने के लिए पक्षियों के पंजे कैसे होते हैं पेड़ पर चड़ने के लिए पक्षियों के पंजे कैसे होते हैं और जमीन पर चलने के लिए पक्षियों के पंजे कैसे होते हैं प्रिष्ठ 134 पक्षियों की चोंच जैसा खाना वैसी चोंच यहां चित्रों के द्वारा दिखाया गया है कि मास चीरने पाड़ने के लिए पक्षियों की चोंच कैसी होती है लकडी में छेद करने के लिए चोंच कैसी होती है फूलों का रस चूसने वाले पक्षियों की चोंच कैसी होती है कीचर में छान बीन करके कीड़े खोद कर निकालने के लिए पक्षियों की चोंच कैसी होती है बीजों को दबा कर तोड़ने के लिए पक्षियों की चोंच कैसी होती है और काठने के लिए पक्षियों की चूँच कैसी होती है। जानवरों के दांत तुमने देखा होगा कि जानवरों के दांत अलग अलग तरह के होते हैं। गाए के आगे के दांत छोटे होते हैं पत्तों को काठने के लिए। घास चबाने के लिए पीछे के दान्त चप्टे और बढ़े होते हैं बिल्ली के दान्त नुकीले होते हैं जो मास फाड़ने और काटने के काम आते हैं प्रिष्ट 125 साप के दात होते तो नुकीले हैं, पर वह अपने शिकार को चबा कर नहीं खाता, बल्कि पूरा निगल जाता है गिलहरी के दात हमेशा बढ़ते रहते हैं, दातों से काटने और कुतरने की कारण इनकी दात गिसते रहते हैं आओ, अपने दातों के बारे में कुछ बातें पता करके लिखो, तुम्हारी उम्र, रिक्तिस्थान, तुम्हारे मूँ में कुल कितने दात हैं, रिक्तिस्थान, तुम्हारे कितने दात तूट गए हैं, रिक्तिस्थान, कितने नए दात आए हैं, रिक्तिस्थान, कितने दू दातों के बारे में कुछ और जानो अपने दोस्तों के दात देखो क्या दात अलग-अलग तरह के हैं? सामने और पीछे के एक-एक दात का चित्र कौपी में बनाओ क्या तुम इन दातों में कोई अंतर देख सकते हो? प्रिष्ठ 136 कल्पना करो और बताओ तुम्हारे सामने के ऊपर और नीचे के दात नहीं है तुम अम्रूद कैसे खाओगे? करके दिखाओ कल्पना करो और बताओ तुम्हारे सामने के दात तो हैं मगर पीछे का एक भी नहीं अब तुम रोटी कैसे खाओगे? करके दिखाओ कल्प ना करो और बताओ तुम्हारे मुह में एक भी दात नहीं है तुम किस प्रकार की चीजें खा सकोगे कल्प ना करो और बताओ अगर तुम्हारे दात ही नहों तो तुम कैसे दिखोगे कौपी में चित्र बनाओ जिन बूढ़े लोगों के दांत नहीं होते हैं, वे किस तरह की चीजें नहीं खा पाते हैं, पता लगाओ जो पक्षी आपके घर के आसपास सबसे ज्यादा दिखाई देता है, उसका चितर बनाओ, उसके शरीर के भागों के नाम भी लिखो चूंचूं करती आई चिडिया, अभी आप सुन रहे थे, कक्षाचार की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का सोलमा पाठ, प्रस्तुती, C I E T, N C E R T, नई दिल्ली, भारत